अस्सलाम वालेकुम foodies, welcome back to my channel Tasty Treats by Nikki with yet another recipe video. और आज की रेसिपी है Desi Masala Noodles। जी हाँ, ये बिल्कुल देसी स्टाइल में होगा, कोई भी ज़्यादा फैंसी Ingredients नहीं है, नॉर्मल Ingredients है, आप देख लीजिए। और करते हैं रेसिपी को शुरू। तो यहाँ मैंने ले लिया है एक लार्ज साइज़ का Onion, कांदा। इसको हमें फाइनली चॉप करना है, अच्छी तरीके से बारीक काट लेना है कांदे को। और जिस तरीके से आपको नोटिफिकेशन आ रहा है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाजू में जो बेल आइकन है, जो घंटी बजी है, उसको भी प्रेस कीजिए, आपको मेरे नोटिफिकेशंस मिल जाया करेंगे। और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। कमेंट करना ना भूलें। उसके बाद मैंने एक बड़ा सा कान-, टमाटर ले लिया है और उसे भी मैंने बारीक काट लिया है, बिल्कुल बारीक काटना है। इन दोनों को बारीक काटने के बाद यहाँ पे मैंने हरी मिर्च ले ली है, यानी ग्रीन चिली, और इसे भी हम बारीक से काट लेंगे अच्छी तरीके से धोकर। तो चलिए करते हैं रेसिपी को स्टार्ट। और यहाँ मैंने ले लिया है एक फ्राई पैन जिसके अंदर मैंने तेल डाल दिया है। यहाँ पे लगभग मैं यूज़ कर रही हूँ two to three table spoons of oil. उसके बाद यहाँ मैंने डाल दी है इसमें mustard seeds, यानी कि राई एक चम्मच, और राई थोड़ी सी क्रैकल हो जाएगी उसके तुरंत बाद हम इसमें डाल देंगे हमारी बारीक कटी हुई प्याज। अब प्याज हम जब इसमें डाल लेंगे उसके बाद हम इसे चला लेंगे थोड़ा सा, जब तक कि प्याज ट्रांसपेरेंट ना हो जाए या ट्रांसलूसेंट ना हो जाए तब तक हम इसे पका लेंगे। ब्राउन पिंक विंक नहीं करना है, सिर्फ ट्रांसपेरेंट होने तक इसे हमें पका लेना है। अब जैसे ही ये ट्रांसलूसेंट हो जाएगी कुछ ही मिनटों के अंदर, उसके बाद में हम इसमें हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट डालेंगे। और हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो इसमें जाएगा वो है हमारी Green chillies. जी हाँ, बारीक कटी हुई Green chillies, जो कि मैंने 3 बारीक कटी हुई Green chillies ली थी, आपने देखी होगी, वो यहाँ मैं डाल रही हूँ। अब उसको डालने के बाद में भी हम इसे अच्छी तरीके से जो है मिक्स कर लेंगे। थोड़ी सी हरी मिर्च पक जाएगी उसके बाद नेक्स्ट Ingredients. अब मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ वेज हक्का नूडल। जी हाँ, आप चाहे तो कोई भी नूडल यूज़ कर सकते हैं, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हमारा जा रहा है टमाटर, टमेटो, जो मैंने काटा था, एक बड़ा सा टमाटर जो बारीक काटा था वो मैं यहाँ डाल रही हूँ। अब फिर से इसे हम अच्छी तरीके से जो है मिक्स कर लेंगे जब तक कि ये जो है सॉफ्ट ना हो जाए, टमाटर जो है हमारे सॉफ्ट ना हो जाए।
तो ये जो है मेरे टमाटर थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं, आप देख सकते हैं। ये बड़ा ही कलरफुल लग रहा है, red, green, black and onions की वजह से थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट वाइट। तो ये बड़ा ही मज़ेदार लग रहा है और ये बनेगा भी बड़ा मज़ेदार। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी को। और यहाँ हम डालेंगे स्पाइसेस। तो Red Chilli powder एक चम्मच, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, धनिया पाउडर एक, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी मिर्च, हल्दी <laughs> सॉरी और उसके बाद हम डालेंगे Schezwan fried rice masala दो बड़े चम्मच। जैसे कि मैंने आपको बताया, मुझे पता है ये नूडल्स है, ये फ्राइड राइस नहीं है, लेकिन देसी तड़का देना है। और जैसे कि मैंने आपको बताया, मुझे मसालों के साथ में टेम्परिंग यानी खेलना बड़ा पसंद है। तो आप मसालों के साथ जितना चाहें उतना खेलें अपनी डिश को अच्छा बनाने के लिए। और यहाँ मैं डाल रही हूँ केचप, दो से तीन बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे केचप डाला है। ये Tomato ketchup है, ये स्पाइसी नहीं है, ओके? तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिए और ये बहुत ज़्यादा मीठा भी नहीं है। अब ये तो हो चुका है, उसके बाद हम डाल लेंगे इसमें पानी। नूडल्स को मैंने अलग से नहीं पकाया है, नूडल्स को हम इसी के साथ पकाएंगे। इससे क्या होगा कि जो फ्लेवर्स हैं, जो मसाले के फ्लेवर्स हैं इसके अंदर, वो नूडल्स के अंदर बहुत अच्छी तरीके से ऑब्ज़र्व हो जाएंगे। और यहाँ मैंने डाल दिया है नमक स्वाद के अनुसार, जितना भी आप चाहें अपने हिसाब से आप डालें नमक। तो मैं बता रही थी कि हम इसे साथ में पकाएंगे, ये मसाले वाले पानी के साथ में ही हम नूडल्स को बॉईल करेंगे और ये अच्छी तरीके से पक जाएंगे, आप देखिएगा। और इसमें कोई झंझट नहीं है कि आपको इसे अलग से बनाना है, बॉईल करना है नूडल्स को पहले फिर इसमें डालना है, क्योंकि ये देसी स्टाइल है भाई और हम देसी लोग फटफट काम करने में बिलीव करते हैं। तो यहाँ मेरे जो पानी है उसमें सिमर यानी बॉईल आ गया है। इस तरीके से जब बॉईल आने लगे तो इसका मतलब ये है कि जो पानी है वो अच्छी तरीके से मसालों के साथ पकने लगा है और पानी के अंदर मसालों का और सारी चीज़ों का प्रॉपर एक फ्लेवर चला गया है। अब यहाँ पर मैं अपने नूडल्स को तोड़कर डालूंगी। आप चाहें तो वैसे भी डाल सकते हैं, लेकिन क्योंकि ये देसी है तो हमने इसे हाथ से खाया था और फोक या स्पून से नहीं खाया था, इसीलिए मैंने इसे थोड़ा तोड़ लिया है। अगर आप फोक से खाने वाले हैं तो आप इसे भले ना तोड़ें, बिल्कुल वैसे ही डाल दें, बट ये आपकी मर्ज़ी है। और दूसरी बात, नूडल्स ज़रूरी नहीं है कि आप हक्का नूडल ही ले वेज वाला, आप कोई भी नूडल ले सकते हैं। जो नॉर्मल सादा नूडल मिलता है आप वो भी ले सकते हैं। इसमें कोई भी प्रॉपर या कोई फैंसी ऐसा नहीं है कि बहुत ज़रूरी है कि आप यही नूडल्स लें। तो ये रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत बहुत यमी और डिलीशियस रेसिपी थी।
सबको घर में अच्छी लगी थी, सब तारीफ़ें कर रहे थे। बहुत सादी रेसिपी है, बहुत सिंपल Ingredients है, लेकिन फिर भी वो कहते हैं ना, सादगी में ही मज़ा है, ये डिश बिल्कुल वैसी ही बनी थी। तो आप इस डिश को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपसे ये डिश कैसे बनी। और अगर आप चाहें तो आप मुझे इसकी फ़ोटोज़ लेकर Instagram पर टैग करके भी बता सकते हैं स्टोरीज़ के ऊपर कि आपने जब ये बनाई तो ये कैसी बनी और लोगों ने आपकी तारीफ़ की या नहीं की। तो बनाइए, मेरी रेसिपीज़ बनाइए, खुद खाइए और दूसरों को भी खिलाइए। एंड में जो मैं बोलती हूँ कि खुश रहिए, खुशियाँ बांटिए, तो इसका यही मतलब है कि खुद भी खाकर खुश रहिए और दूसरों को भी खिलाकर खुशियाँ बांटिए। तो यही है उस लाइन का मतलब। तो ये देखिए मैंने नूडल्स जो है सारे इसमें देखना, आप देख रहे हैं ये सारे जो है पकना स्टार्ट भी हो गए हैं। तो ये नूडल्स मेरे सारे इसमें जा चुके हैं। अब ये धीरे धीरे इस पानी के अंदर जो है अच्छी तरीके से पकना शुरू हो गए हैं। तो आपने बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी। और अगर कभी किसी पॉइंट पे आपको लगता है कि नूडल्स थोड़े ज़्यादा हो गए हैं, पानी कम हो गया है, कोई बात नहीं, टेंशन की बात नहीं है, हर किसी के साथ होता है, बड़े-बड़े शेफ्स के साथ भी होता है, भाई हम तो मामूली होम कुकर है। तो आप एनी टाइम इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं और पानी ऐड करने के बाद उसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। देखिए ये मेरे साथ भी हुआ है, तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, छोटी-छोटी चीज़ें ऐसे बड़े-बड़े लोगों के साथ होती रहती है। तो ठीक है, जोक सपाट। तो अगर आपको लगे कि पानी कम है तो आप इसमें पानी ऐड कर लीजिए, नो प्रॉब्लम एट ऑल। जो नूडल्स है वो सारा पानी सोक कर लेगा। और मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट यहाँ पर टिप देना चाहूँगी, ये वाले नूडल्स को आप सूपी नूडल्स मत करिएगा, इसको आप सूपी बिल्कुल मत करिएगा, क्योंकि अगर आपने इसको सूपी किया तो इसका जो फ्लेवर है जैसा आना चाहिए वैसा नहीं आएगा, तो आप इसे सूपी मत कीजिएगा। और ये देखिए मेरा जो है नूडल्स रेडी हो चुका है, बिल्कुल अच्छी तरीके से नूडल्स सारे पक चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो चलिए कर लेते हैं जल्दी से इसकी प्लेटिंग। तो आप इसे किसी भी बोल में या किसी प्लेट में, किसी भी चीज़ में डालकर खा सकते हैं। भाई नूडल्स और मैगी कैसे भी खाई जा सकती है और कभी भी खाई जा सकती है। तो यस, ये हो गया है तैयार और हमने कर ली है इसकी प्लेटिंग भी। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए, वीडियोस को शेयर कीजिए और आगे लोगों को बोलिए कि सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और मेरी रेसिपीज़ को ज़रूर ट्राई कीजिए। और मुझे ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में कि आपको रेसिपीज़ कैसी लगी और आपने जब ट्राई की तो ये कैसी बनी और लोगों ने आपकी तारीफ़ की या नहीं की।
तो ये हो गई है हमारी noodles ready, yummy, tasty and delicious. आप चाहें तो इसके ऊपर फ्रेश कोरिएंडर भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला था क्योंकि मुझे ये वाले कोरिएंडर नहीं, मुझे Coriander powder बड़ा पसंद है। तो ठीक है, ये हो चुकी है रेसिपी कंप्लीट। तो अब हम लेते हैं अलविदा और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, खुश रहे और खुशियाँ बांटें।